Question number 2 Express each of the following as a Roman numeral Question number 2 First 164 तो इसको Roman numeral में लिखना है तो पहले इसको तोड़ लेंगे तो 164 हो जाएगा 100 प्लस 50 प्लस 10 प्लस तो 100 प्लस 50 प्लस 10 हो गया 160 और फिर 4 है तो 4 कैसे लाते है Roman numeral में 5 माइनस 1 करके लाते हैं ठीक है तो 100 प्लस 50 प्लस 10 हो गया 160 तो 100 को Roman numeral में C से लिखते हैं तो C हो गया 100 50 को L से लिखते हैं तो CL हो गया 150 10 को X से लिखते हैं तो CLX हो गया 160 अब 5 माइनस 1 है तो 5 को B से लिखते हैं 5 को B से लिखते हैं Roman numeral में अब 5 माइनस 1 है क्या है 1 माइनस करना है इसलिए B के लेफ्ट साइड में I लिखेंगे तो 164 हो गया C L X I B C L X I B I B मतलब 4 और C L X मतलब 160 तो 160 और 4 मिलके हो गया 164 तो इस तरह से Roman numeral में तोर तोर करके लिखा जाता है Second 195 तो इसको इस तरह से तोड़ेंगे इसको इस तरह से तोड़ेंगे 100 प्लस 100 प्लस 100 माइनस 10 तो देखें 195 को Roman numeral में लिखने से पहले इस तरह से इसको तोड़ना होगा ठीक है क्योंकि 100 प्लस 100 माइनस 10 होता है 90 100 माइनस 10 क्या होता है 90 तो 90 और 100 को एड़ करेंगे तो 190 हो गया फिर 190 और 5 को एड़ करेंगे 195 तो 100 को Roman numeral में C से लिखते हैं फिर 100 को Roman numeral में C से लिखते हैं लेकिन यहां पर 100 माइनस 10 है यानि 100 में 10 माइनस करना है इसलिए C के left side में 10 यानि X लिखेंगे तो X C हो गया 90 X C क्या हो गया 90 C हो गया 100 ठीक है और 5 का होता है B तो 195 का हो जाएगा C X C भी 100 प्लस 100 माइनस 10 प्लस 5 तो 100 का C 100 माइनस 10 यानि X C X C मतलब 90 100 माइनस 10 हो गया 90 और 5 का B थर्ड 226 तो इसको इस तरह से लिखेंगे 100 प्लस 100 प्लस 26 इस तरह से लिखेंगे 10 प्लस 10 प्लस 5 प्लस 1 तो 100, 100, 200 हो गया 10, 10, 20 हो गया 5 प्लस 1 हो गया 6 तो 100 को C से लिखते हैं फिर 100 को C से लिखते हैं तो C, C हो गया 200 cc हो गया 200 10 को x से फिर 10 है तो फिर x लिखेंगे 5 को b से और 5 में 1 जो add करना है जोडना है तो add करना है 1 इसलिए b के right side में i लिखेंगे add करना है तो right side में i लिखते हैं तो v i मतलब 6 हो गया 5 प्लस 1 तो 226 हो गया cc xx v i फोर्थ 341 तो 341 ऐसे इस तरह से लिखते हैं रोमन नुमरल में 100 प्लस 100 प्लस 100 तो 100 प्लस 100 प्लस 100 हो गया 300 उसके बाद 41 है तो 40 कैसे लाते हैं 50 में 10 माइनस करके 50 माइनस 10 तो 50 माइनस 10 हो गया 40 अब 41 है तो 1 एड़ कर देंगे ठीक है इस तरह से तोड़ेंगे तो रोमन नुमरल में लिखने से पहले तो 100 प्लस 100 प्लस 100 हो गया 300 फिर 41 है तो 40 लाएंगे 50 में 10 माइनस करके फिर 1 एड़ कर देंगे तो 50 माइनस 10 40 40 प्लस 1 41 तो 100 को C से 100 को C से 100 को C से तो C C C मतलब 300 300 है तो C C C C लिखेंगे अब 50 माइनस 10 है तो 50 को लिखते हैं L से 50 को L से लिखते हैं अब 10 माइनस करना है L में 50 में 50 को L से लिखते हैं रोमन निम्मरल में 50 में 10 माइनस करना है तो L के लेफ्ट साइड में 10 लिखेंगे 10 मतलब X यानि XL मतलब हो गया 40 और 1 का होता है I तो XL I मतलब 41 और CCC मतलब 300 तो 341 हो गया फिप्थ 475 तो 475 को लिखेंगे 500 माइनस 100 400 कैसे लाएंगे 500 में से 100 माइनस करके 400 लाते हैं रोमन निम्मरल में ठीक है 500 माइनस 100 हो गया 400 अब 75 लाना है तो 75 के लिए 50 यानि 50 प्लस 10 प्लस 10 देखें 50 प्लस 10 प्लस 10 हो गया 70 और फिर प्लस 5 तो 75 50 प्लस 10 प्लस 10 70 प्लस 5 75 500 माइनस 100 400 500 को रोमन निम्मरल में D से लिखते हैं 500 को रोमन निम्मरल में D से लिखते हैं और 500 में 100 माइनस करना है इसलिए D के लेफ्ट साइड में 100 लिखेंगे क्योंकि माइनस है अगर प्लस रहता है यहाँ पे तो D के right side में लिखते हैं तो 500 का roman numeral हो गया D, 100 का होता है C तो CD मतलब हो गया 400, देखें, CD मतलब 400, और DC मतलब होता 600 अगर यहां plus रहता है तो D के right side में C लिखेंगे minus है, इसलिए D के left side में C लिखेंगे तो 500 minus 100 हो गया CD, यानि 400 तो 400 हो गया है, CD मतलब होता है 400, 50 का हो गया L 50 का होता है, roman numeral में L 10 का हो गया X फिर 10 का हो गया X 5 का यानि 5 का हो गया B तो CD, L, X, X, B हो गया 475 यानि 475 CD मतलब 400 L मतलब 50, X मतलब 10 B मतलब 5 तो CD 400, L, X, X 70 भी मतलब 5 तो 475 6 596 596 तो इसको इस तरह से लिखेंगे पहले roman numeral में तोड़ने से लिखने से पहले 500 प्लस 100 100 100 100 प्लस 5 5 प्लस 1 तो 596 को इस तरह से लिखेंगे 500 प्लस 96 है तो 100 माइनस 10 हो गया 90 और 5 प्लस 1 हो गया 6 तो 500 प्लस 90 प्लस 6 हो गया 596 तो 500 को roman numeral में D से लिखते हैं 100 को C से लिखते हैं 10 को X से लिखते हैं तो X C के लेफ्ट साइड में होगा क्योंकि माइनस हो रहा है तो 100 माइनस 10 यानि 90 का होता X C तो C के लेफ्ट साइड में X लिखेंगे क्योंकि माइनस 10 है 10 का होता X 100 का C 500 का D फिर 5 का B 1 का I तो D X C भी I 7 611 611 तो इसको रोमन निमरल में लिखने से पहले इस तरह तोड़ेंगे 500 प्लस 100 हो गया 600 फिर 11 है तो प्लस 10 प्लस 1 तो 611 हो गया 500 प्लस 100 प्लस 10 प्लस 1 तो 500 को D से 100 को यानि 100 को C से लिखते हैं तो D C मतलब हो गया 600 500 प्लस 100 प्लस 100 है इसलिए C को D के राइट साइड में लिखेंगे ठीक है माइनस रहता तो D के लेफ्ट साइड में लिखते है तो प्लस है इसलिए D के राइट साइड में C लिखेंगे तो 500 प्लस 100 हो गया D C 10 का होता है X 1 का होता है I यानि D C X I मतलब हो गया 611 8 759 तो 759 को इस तरह से तोड़ेंगे 500 प्लस 100 प्लस 100 यह हो गया 700 प्लस 50 प्लस 9 लाएंगे 10 माइनस 1 करके देखें तो 500 प्लस 100 प्लस 100 हो गया 700 लेकिन यहापे 759 है तो 50 प्लस 10 माइनस 1 होता है 9 तो 59 हो गया इस तरह से तोड़ लेंगे तो 500 का होता है D रोमन निम्मरल में 100 का होता है C फिर 100 का होता है C देखें 500 प्लस 100 प्लस 100 यानि D, C, C 100, 100 दो बार है तो C, C लिख लें अब 50 का होता है L 50 का रोमन निम्मरल में L होता है 10 का होता है X तो 10 माइनस 1 है इसलिए X के लेफ्ट साइड में 1 का यानि I लिखेंगे तो I X मतलब 9 होता है तो L मतलब 50 यानि L I X मतलब 59 और इधर हो गया 700 तो 759 का हो गया D, C, C, L I X